Hello students, welcome to G1classes। आज के इस वीडियो में हम फिर से देखने वाले हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान को, और ये आज की वीडियो का लेक्चर नंबर 19 है, जो कि राजपूत राजवंश की उत्पत्ति का कंप्लीट वीडियो होगा। इसमें हम राजपूत राजवंश की उत्पत्ति से जो भी संबंधित राजवंश हैं उन सभी को यहाँ पर देखेंगे। एक बात और बता दें कि प्राचीन भारत के इतिहास की ये लास्ट वीडियो होगी। यहाँ पर आकर के प्राचीन भारत का इतिहास कंप्लीट हो जाता है। सभी वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर के आप कंप्लीट प्राचीन भारत का इतिहास देख सकते हैं। तो यहाँ पर लेक्चर नंबर 19 है, जिसमें हम राजपूत राजवंश को कंप्लीटली यहाँ पर देखने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने बताया था राजपूत राजवंश की उत्पत्ति में सबसे पहला राजवंश आता है गुर्जर प्रतिहार वंश, और गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक हमने बताए थे जो नागभट प्रथम है, और ये मालवा राज्य के शासक थे। नागभट प्रथम के बाद जो शासनकाल आता है वो आता है नागभट द्वितीय का। नागभट द्वितीय को राष्ट्रकूट के एक राजा गोविंद तृतीय थे, उन्होंने हराया था। और प्रतिहार वंश का सबसे शक्तिशाली राजा जो हमने बताया था वो मिहिर भोज था, जिसका हम जिक्र आगे करने वाले हैं। और मिहिर भोज ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी? कन्नौज को बनाई थी। तो यहाँ पर हमने इतना कंप्लीट किया था। अब यहाँ पर आगे नेक्स्ट पॉइंट को देखने वाले हैं, जो कि गुर्जर प्रतिहार वंश का उल्लेख जो है वो किस अभिलेख में मिलता है। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा कि गुर्जर प्रतिहार वंश का जो उल्लेख है वो मिलता है ऐहोल अभिलेख में। और ऐहोल अभिलेख वो है किसका, किस राजा का ऐहोल अभिलेख है, इसको आपको याद रखना है। अभिलेख से ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बार बनता है। तो यहाँ पर पुलकेशिन द्वितीय जो थे उनका अभिलेख है ऐहोल अभिलेख, और ऐहोल अभिलेख में गुर्जर प्रतिहार वंश का संपूर्ण जानकारी उल्लेख मिलता है। और यहाँ पर जो गुर्जर प्रतिहार वंश है उनके संस्थापक हमने बताए नागभट्ट प्रथम है। तो इस जानकारी को आप जरूर याद रखेंगे। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, जो मिहिर भोज के बारे में हमने बात की थी कि मिहिर भोज जो है प्रतिहार वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था, सबसे शक्तिशाली राजा था, ये तो हमें पता है। अब मिहिर भोज जो है वो किसकी पूजा करता था, किसका उपासक था या किसका भक्त था, हम ये बोल सकते हैं। तो मिहिर भोज जो है वो विष्णु भक्त था, विष्णु की उपासना करता था। और मिहिर भोज को जो एक उपाधि मिली थी वो कौन-कौन सी थी? एक तो थी आदिवराह, एक उपाधि थी आदिवराह और दूसरी उपाधि थी प्रभास। ये दोनों उपाधि आप मिहिर भोज की याद रखिएगा, ठीक है। यानी मिहिर भोज किसका उपासक था? विष्णु भक्त, यानी विष्णु का उपासक था। और इनकी उपाधि जो थी वो आदिवराह और प्रभास थी। यहाँ पर बात करें मिहिर भोज से जो आगे राजवंश आता है वो आता है महेंद्र पाल का। तो महेंद्र पाल के दरबार में कौन कवि रहते थे? महेंद्र पाल के दरबार में एक कवि रहते थे जिसका नाम था राजशेखर। क्या नाम था? राजशेखर। और जब वो कवि थे तो उनके द्वारा रचित एक पुस्तक भी थी जिन, जिसका नाम है हरिविलास, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानी जाती है। ठीक है, दूसरी है कर्पूर मंजरी, कर्पूर मंजरी। और तीसरी बुक है जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है काव्य मीमांसा। कौन सी? काव्य मीमांसा। तो राज, रा, राजशेखर के द्वारा जो रचित पुस्तक है वो है हरविलास, कर्पूर मंजरी और काव्य मीमांसा। ये तीनों पुस्तक आपको याद रखनी है। यहाँ से क्वेश्चन 100% आपके हर exam में मिलता है, जो कि महेंद्र पाल के दरबारी कवि थे कौन? राजशेखर। और राजशेखर के द्वारा रचित पुस्तक हरविलास, कर्पूर मंजरी और काव्य मीमांसा, इनको आप याद रखेंगे। गुर्जर प्रतिहार वंश का जो अंतिम शासक रहा वो है यशपाल। कौन? यशपाल। अंतिम शासक को आप जरूर याद रखिएगा। गुर्जर प्रतिहार वंश का अंतिम शासक यशपाल और गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? नागभट्ट प्रथम। अब गुर्जर प्रतिहार वंश के बाद दूसरा वंश आता है गहड़वाल राठौर वंश। गहलवाड़ बोलें या फिर राठौड़ राजवंश बोलें, इसको आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं इसके संस्थापक की। तो जो गहड़वाल राजवंश है या फिर बोल सकते हैं राठौर राजवंश, तो उसके संस्थापक थे चंद्रदेव। कौन? चंद्रदेव। और चंद्रदेव ने अपनी राजधानी जो बनाई थी वो बनाई थी वाराणसी को, यानी कि वर्तमान में नाम है वाराणसी और पहले जो नाम था उसका नाम था काशी। ठीक है, तो कन्नौज के जो गहड़वाल वंश का सबसे शक्तिशाली जो राजा था उसका नाम था गोविंद चंद्र। क्या नाम था? गोविंद चंद्र। तो याद रखिए गहड़वाल वंश या फिर राठौड़ वंश, इसके संस्थापक चंद्रदेव और सबसे ज़्यादा जो प्रतापी राजा था, सबसे शक्तिशाली राजा था, उसका नाम था गोविंद चंद्र। राजधानी को जरूर याद रखेंगे काशी, जो कि वाराणसी कहते हैं। अब देखिए इसका एक मंत्री भी था, जो गोविंद चंद्र था उसका एक मंत्री था जिसका नाम था लक्ष्मीधर। क्या नाम था? लक्ष्मीधर। और लक्ष्मीधर जो था ये शास्त्रों का एक प्रकांड पंडित था। इसका मतलब ये है कि शास्त्रों का इसको बहुत ज्ञान था। ठीक है, जो शास्त्रों का बहुत ज़्यादा ज्ञान रखता है उसको शास्त्रों का प्रकांड पंडित बोला जाता है। तो इसी तरीके से जो लक्ष्मीधर था, जो कि गोविंद चंद्र के दरबार में एक मंत्री पद पर था तो वो प्रकांड पंडित था शास्त्रों का, यानी कि बहुत ज़्यादा शास्त्रों का उसे ज्ञान था। किसको? लक्ष्मीधर को। अब याद रखिएगा जी, एक है कृत्य कल्पतरु। कृत्य कल्पतरु नामक एक ग्रंथ है जिसको लिखा था लक्ष्मीधर ने, यानी कि ये बहुत बड़ा शास्त्रों का एक प्रकांड पंडित था जिसने एक ग्रंथ भी लिखा कृत्य कल्पतरु, कृत्य कल्पतरु, जो कि लक्ष्मीधर द्वारा ही रचित है। अब देखिए एक नेक्स्ट में हमें पॉइंट ये याद रखना है कि सारनाथ में धर्मचक्र जिन विहार किसने बनवाई थी? तो सारनाथ में धर्मचक्र जिन विहार जो बनवाई थी वो बनवाई थी कुमार देवी ने। और कुमार देवी का जब जिक्र आता है तो हम ये देखते हैं कि कुमार देवी कौन थी। तो कुमार देवी राजा गोविंद चंद्र की एक रानी थी, इसको आप जरूर याद रखिएगा, जिसने सारनाथ में धर्मचक्र जिन विहार बनवाया था। अब देखिए दूसरे शासक की बात करते हैं तो दूसरे शासक हैं राठौर राजवंश के जयचंद्र। जयचंद को हम देखें तो जयचंद की एक पुत्री थी। यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है जयचंद को इसलिए यहाँ पर इतिहास में याद किया जाता है कि इनकी एक पुत्री थी जिसका नाम था संयोगिता। क्या नाम था? संयोगिता। और संयोगिता का जो है स्वयंवर हुआ था। स्वयंवर जब इनका हुआ तो उसमें पहुंचे पृथ्वीराज तृतीय। पृथ्वीराज तृतीय जब वहां पर पहुंचे तो उन्होंने संयोगिता का अपहरण कर लिया था उसी के स्वयंवर से। तो याद रखिएगा जयचंद की पुत्री थी संयोगिता, और संयोगिता का जब स्वयंवर चल रहा था तो वहां पर पहुंचे पृथ्वीराज तृतीय, और पृथ्वीराज तृतीय ने संयोगिता को जो है अपहरण से वहां से उठा लिया। इसके बाद जो है एक युद्ध हुआ जिसको बोला गया चंदावर का युद्ध। क्या बोला गया था? चंदावर का युद्ध। और ये हुआ कब था? ये हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी को। जब ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी को चंदावर का युद्ध हुआ तो ये किस किस के बीच हुआ था? तो ये हुआ था मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में, जिसमें जयचंद को मार दिया गया था। जयचंद की जिसमें हत्या कर दी गई थी। तो चंदावर पे पड़ता कहाँ पर है ये याद रखना है। चंदावर पड़ता कहाँ पर है? ये कन्नौज के पास का जो इलाका है वो चंदावर में आता है। तो जब इनके बीच में युद्ध हुआ मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में, तो ये हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे को, ठीक है, जिसमें जयचंद की मृत्यु हो गई थी। और यही युद्ध कहलाया चंदावर का युद्ध, क्योंकि ये चंदावर स्थान पर हुआ था जो कि कन्नौज के आसपास का स्थान कहलाता है। अब देखिएगा जब मोहम्मद गौरी ने जयचंद को मार दिया तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान तृतीय के बीच में दो युद्ध हुए। बाद में जो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान तृतीय थे उनके बीच में दो युद्ध और हुए। पहला युद्ध जिसको बोला गया तराइन का युद्ध, और तराइन का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे को, और इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जीता था। कौन जीता था? पृथ्वीराज चौहान। दूसरा युद्ध हुआ था तराइन का युद्ध, और तराइन का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे को, ठीक है। तो ग्यारह सौ बानवे को इस युद्ध में मोहम्मद गौरी जो है वो जीत गया था। तो पहला युद्ध तराइन का आपको याद रखना है ग्यारह सौ इक्यानवे, और इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी। दूसरा युद्ध तराइन का युद्ध, और इस युद्ध में मोहम्मद गौरी की विजय हुई थी। और इसके बाद जो युद्ध हुआ था वो हुआ था चंदावर का युद्ध, जो कि मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में हुआ, जिसमें जयचंद की मृत्यु हुई थी, जो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी की बात है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, इसके बाद जो है एक वंश आता है चौहान वंश। चौहान वंश यहाँ पर हम देखेंगे तो चौहान वंश में सबसे पहले उसके संस्थापक को हम याद रखेंगे। तो चौहान वंश की स्थापना किसने की थी? तो याद रखेंगे वासुदेव ने की थी। और वासुदेव ने प्रारंभिक राजधानी अपनी किसको बनाया था? वो बनाया था अहिछत्र को। अहिछत्र को राजधानी बनाने के बाद इन्होंने बाद में अजय राज द्वितीय को शासन सौंपा, और अजय राज द्वितीय का जब शासन आया तो उन्होंने अजमेर नगर की स्थापना कर दी। और अजय अजमेर नजर नगर जो है ये कहाँ पर पड़ता है? ये पड़ता है आपका राजस्थान में, और अजमेर नगर को ही अपनी इन्होंने राजधानी बना लिया। तो याद रखिएगा चौहान वंश के संस्थापक कौन थे? वासुदेव। वासुदेव ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई? अहिछत्र ने, ठीक है, अहिछत्र में बनाई थी। और बाद में ये शासन किस पर आया? ये आया अजयराम द्वितीय पर। अजयराम द्वितीय पर जब एक ये शासन आया तो उन्होंने एक नगर की स्थापना की जिसका नाम था अजमेर नगर। और अजमेर नगर जो ये पड़ता है, ये पड़ता है राजस्थान में, और अजमेर नगर को ही इन्होंने अपनी राजधानी घोषित कर दिया। चौहान वंश का सबसे शक्तिशाली राजा यानी कि सबसे प्रतापी राजा कौन रहा था? तो विग्रह राज चतुर्थ विसलदेव। विग्रह राज चतुर्थ विसलदेव जो है चौहान वंश का सबसे शक्तिशाली राजा रहा। और विग्रह राज चतुर्थ जो हैं उन्होंने मतलब उनका जो एक पुत्र था उसका नाम था अर्णोराज। क्या नाम था? अर्णोराज। तो विग्रह राज चतुर्थ के द्वारा एक नाटक की रचना की गई थी और उस नाटक का नाम था हरिकेल। क्या नाम था? हरिकेल। तो इस नाटक से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि इसकी भाषा क्या थी, ये किसका नाटक है, किसके द्वारा रचित है। तो यहाँ से ये दो तीन क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा विग्रह राज चतुर्थ के द्वारा रचा गया जो नाटक है वो है हरिकेल, और हरिकेल नाटक की जो भाषा है वो है संस्कृत। कौन सी भाषा है? संस्कृत है। अब जो विग्रह राज चतुर्थ थे इनके दरबारी कवि का नाम आपको याद रखना है जो है सोमदेव। क्या नाम है? सोमदेव। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि सोमदेव किसके राज दरबारी कवि थे? तो सोमदेव दरबारी कवि थे विग्रह राज चतुर्थ के। तो सोमदेव जब वहाँ के कवि थे तो इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई जो कि एक नाटक के रूप में है जिसका नाम है ललित विग्रह राज। क्या नाम है? ललित विग्रहराज। अब इसके बाद हम पॉइंट देखते हैं कि विग्रहराज चतुर्थ ने एक विद्यालय भी बनवाया था।
अब जब इन्होंने एक विद्यालय बनवाया तो उसी को बाद में मस्जिद में बदल दिया गया था और उस मस्जिद का नाम पड़ा अढ़ाई दिन का झोपड़ा। अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो मस्जिद है वो पहले एक विद्यालय था और ये किसने बनवाया था? विग्रहराज चतुर्थ ने ही बनवाया था, इसको आप याद रखिएगा। तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा एक मस्जिद है। यहाँ से क्वेश्चन ये आता है कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो एक मस्जिद है और पहले क्या था? एक विद्यालय था, जिसको बनवाया किसने था? विग्रहराज चतुर्थ ने। पृथ्वीराज चौहान की बात करें तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय इस वंश का अंतिम शासक रहा था, जिसको मोहम्मद गौरी ने हराया था। पृथ्वीराज तृतीय का राजकवि कौन था? तो याद रखिए यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, आप जानते भी होंगे, क्या नाम है? चंदवरदाई। तो पृथ्वीराज तृतीय का राजकीय कवि जो है वो है चंदवरदाई और चंदवरदाई की रचना पेपर में सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, जिसका नाम है पृथ्वीराज रासो। क्या नाम है? पृथ्वीराज रासो। अब देखिए यहाँ पर जब पृथ्वीराज चौहान तृतीय अंतिम शासक बना चौहान वंश का, तो इसने जो इसके राजकवि थे वो थे चंदबरदाई और चंद्रबरदाई की जो रचना है वो है पृथ्वीराज रासो। यहाँ तक आपने यह कंप्लीट कर लिया। अब आगे बात करते हैं रणथंभौर के। तो रणथंभौर के जो जैन मंदिर है ना, उसका शिखर किसने बनवाया था? तो जैन मंदिर का शिखर जो है वो पृथ्वीराज तृतीय ने ही बनवाया था, यानी कि पृथ्वीराज चौहान तृतीय। अब देखिएगा यहाँ पर एक पुस्तक की बात करें कि हमीर रासो, हमीर रासो पुस्तक किसकी है? तो आपको याद रखना है सारंग देव की पुस्तक हमीर रासो है। जैसे चंद्रवरदाई की पुस्तक है पृथ्वीराज रासो, उसी तरीके से सारंग देव की एक पुस्तक है जिसको आपको याद रखना है, नाम है हमीर रासो। इसी तरीके से एक पुस्तक को आपको याद रखना है कि विसल देव रासो पुस्तक किसकी है? तो विसल देव रासो पुस्तक को आपको याद रखना है कि विसल देव रासो पुस्तक है, तो इनके जो कवि हैं उनका नाम है नरपति नाल। याद रखिएगा, यहाँ पर आप लिख लीजिएगा, यहाँ पर है नरपति नाल, ऐसे लिखिएगा नरपति नाल इसका नाम है। यानी कि जो बिसल देव रासो पुस्तक है वो है नरपति नाल की। हमीर रासो, हमीर रासो किसकी पुस्तक है? ये है सारंग देव की। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा सारंग देव की पुस्तक का नाम हमीर रासो है और बिसल देव रासो एक पुस्तक है जो है नरपति नाल की। किसकी? नरपति नाल। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा आप नरपति नाल, ठीक है। नरपति नाल की जो पुस्तक है वो है आपकी बिसल देव रासो। इसके बाद जो एक वंश आता है उसका नाम है बेजाक भुक्ति का चंदेल वंश। बेजाल भुक्ति के चंदेल वंश से आपको एक क्वेश्चन हमेशा याद रखना है कि जो बेजाक भुक्ति का चंदेल वंश है उसका वर्तमान नाम यानी कि अब उसको क्या बोला जाता है, तो वो है बुंदेलखंड। क्या है? बुंदेलखंड। तो बुंदेलखंड को ही पहले क्या बोला जाता था? जेजाक भुक्ति बोला जाता था। तो चंदेल वंश के संस्थापक जो है उनको आपको याद रखना है, वो है नन्नुक। क्या नाम है? नन्नुक। और उनका जो शासनकाल है वो है 831 ईस्वी से। यह वंश प्रतिहार साम्राज्य के पतन के बाद वहां पर स्थापित किया गया था। तो प्रतिहार वंश जो है उसके पतन के बाद बुंदेलखंड की भूमि पर एक वंश को स्थापित किया गया जिसका नाम था चंदेल वंश। तो चंदेल वंश का इतिहास कब प्रारंभ हुआ? जब प्रतिहार साम्राज्य का पतन हुआ था, उसके बाद बुले जो बुंदेलखंड है उसकी भूमि पर चंदेल वंश का इतिहास प्रारंभ होता है। अब देखिए चंदेल वंश ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी? तो चंदेल वंश ने अपनी राजधानी बनाई थी खजुराहो, जो कि वर्तमान में मानी जाती है। ठीक है, तो प्रारंभ में इसकी राजधानी कहाँ पर थी? कलिंजर महोबा। कलिंजर महोबा यानी कि कलिंजर को ही हम क्या बोलते हैं? महोबा बोला जाता है। तो अब इसकी राजधानी कहाँ पर है? खजुराहो में। और पहले इसकी राजधानी थी कलिंजर, जिसको महोबा बोला जाता है। कलिंजर से खजुराहो राजधानी का स्थानांतरण करने वाला राजा कौन था? तो उसको आपको याद रखना है, उसका नाम है राजा धंग। राजा धंग जो हैं उन्होंने कलिंजर यानी कि महोबा से अपनी राजधानी को बदल करके कहाँ पर किया था? उन्होंने अपनी राजधानी को बदल करके किया था खजुराहो। यानी कि कलिंजर से खजुराहो राजधानी किसने बदली? वो बदली थी राजा धंग ने। अब देखिए चंदेल वंश का सबसे शक्तिशाली राजा आपको याद रखना है यशोवर्मन। क्या नाम है? यशोवर्मन। और यशोवर्मन ने ही खजुराहो का विष्णु मंदिर बनवाया था। जो कि विष्णु मंदिर है खजुराहो का, वो किसने बनवाया था? तो खजुराहो का विष्णु मंदिर बनाने वाले राजा हैं यशोवर्धन, सॉरी यशोवर्मन। और यशोवर्मन ही चंदेल वंश के सबसे प्रतापी, सबसे शक्तिशाली राजा माने जाते हैं। यशोवर्मन के बारे में एक बात और आपको याद रखनी है कि यशोवर्मन ने कन्नौज पर जब आक्रमण किया था तो प्रतिहार वंश के जो राजा थे देवपाल, उसको हराया था। और जब उन्होंने राजा देवपाल को हराया, वहां से उन्होंने विष्णु मूर्ति को प्राप्त किया था। तो विष्णु की मूर्ति प्राप्त करने के लिए ये युद्ध हुआ था और यशोवर्धन जो यशोवर्मन थे उन्होंने कन्नौज पर यह आक्रमण किया था। कब? देवपाल के शासनकाल में। और देवपाल कौन थे? देवपाल थे प्रतिहार वंश के राजा। उन्हें को, उन्हीं को हरा करके विष्णु मूर्ति उन्होंने वहां से प्राप्त की थी।
अब देखिएगा कंदारिया महादेव का मंदिर किसने बनवाया था? तो जो राजा थे धंग, उन्होंने कंदारिया महादेव का मंदिर बनवाया था। और इन्होंने अपने प्राण कहाँ पर त्यागे थे? तो प्रयाग में तपस्या करते हुए, यानी कि शिव की उपासना करते हुए इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए थे। याद रखिएगा जिन्नाथ विश्वनाथ मंदिर, जिन्नाथ विश्वनाथ मंदिर और वैद्यनाथ मंदिर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो जिन्नाथ विश्वनाथ मंदिर और वैद्यनाथ मंदिर की स्थापना की गई थी धंग के द्वारा, यानी कि जो धंग राजा थे उन्होंने कई मंदिर बनवाए और उनकी स्थापना वहाँ पर कर दी। एक ऐसा भारतीय राजा भी था, यानी कि एक ऐसा भारतीय नरेश भी था जिसने महमूद गजनी की महत्वाकांक्षाओं का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया, उसका डटकर मुकाबला किया। उसका नाम था विद्याधर। क्या नाम था? विद्याधर। ये भारत का एक ऐसा इकलौता नरेश था जिसने महमूद गजनी की, जो महमूद गजनी है, ठीक है, महमूद गजनी, उसकी महत्वाकांक्षाओं का उसने सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया, उसका डटकर सामना किया, जिसका नाम था विद्याधर। चंदेल शासक कीर्तिवर्मन के दरबारी कवि कौन थे? चंदेल शासक कीर्तिवर्मन जो थे उनके दरबार में एक कवि रहते थे जिनका नाम था कृष्ण मिश्र। क्या नाम था? कृष्ण मिश्र। और जो कवि होते हैं उनकी कुछ रचनाएं भी होती हैं, जैसे कृष्ण मिश्र की रचना है प्रबोध चंद्रोदय। प्रबोध चंद्रोदय किसकी रचना है? तो प्रबोध चंद्रोदय रचना है कृष्ण मिश्र की। और कृष्ण मिश्र किसके दरबारी कवि थे? कीर्तिवर्मन के। और कीर्तिवर्मन किस वंश के शासक थे? तो चंदेल वंश के शासक थे कीर्तिवर्मन। अब यहाँ पर कीर्तिवर्मन के बारे में एक बात और याद रखिए कि कीर्तिवर्मन ने एक जलाशय का निर्माण कराया था और उस जलाशय का नाम क्या रखा था? कीर्ति सागर। अपने ही नाम पर उन्होंने उस जलाशय का नाम रखा, यानी कीर्तिवर्मन ने ही एक जलाशय का निर्माण कराया जिसका नाम उन्होंने अपने नाम पर रखा, जिसका नाम पड़ा कीर्ति सागर। और ये कीर्ति सागर जो है वो कहाँ पर है? तो कीर्ति सागर जलाशय पड़ता है महोबा में। कहाँ पर पड़ता है? महोबा में पड़ता है। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आला उदल से। आला उदल ये दोनों कौन थे? ये दोनों थे सेना नायक। और ये जब दोनों सेना नायक थे तो किसके दरबार में रहते थे? तो ये दरबार में रहते थे परम, परमर्दी देव। परमर्दी देव के दरबार में दोनों सेनानायक आल्हा और उदल ये दोनों रहते थे। तो यहाँ से क्वेश्चन ये बनता है कि आला उदल कौन थे? तो आला उदल जो थे दोनों सेनानायक थे। जब ये सेनानायक थे तो ये किसके दरबार में रहते थे? तो ये रहते थे परमर्दी देव के दरबार में। परमर्दी देव ने अपने प्राण कैसे गंवाए थे? तो पृथ्वीराज चौहान के साथ जब इनका युद्ध हुआ था तो उसमें परमर्दी देव ने अपने प्राण गवा दिए थे। तो चंदेल वंश जो है यहाँ पर आकर के खत्म हो जाता है, जिसका अंतिम शासक परमर्दी देव ही रहा। क्या नाम था? परमर्दी देव। इसके बाद यहाँ पर राजपूत राजवंश में आता है अगला वंश परमार वंश। परमार वंश के बारे में अगर हम बात करें तो आपको ये याद रखना है कि परमार वंश की प्राचीन राजधानी क्या थी और अब वर्तमान में राजधानी क्या है और इनके संस्थापक कौन थे। तो यहाँ पर देखिएगा कि संस्थापक का नाम है उपेंद्र राज। क्या नाम है? उपेंद्र राज। तो इसको आपको याद रखना है कि परमार वंश के जो संस्थापक हैं, जिन्होंने परमार वंश की स्थापना की थी, उनका नाम है उपेंद्र राज। राजधानी कहाँ पर है? धारा नगरी। लेकिन प्राचीन राजधानी को अगर याद रखें तो उज्जैन इसकी राजधानी मानी जाती है। परमार वंश का सर्वाधिक यानी कि सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो याद रखिए राजा भोज। राजा भोज के बारे में काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन बनते हैं। जैसे कि राजा भोज ने एक झील का निर्माण कराया था और राजा भोज ने जब झील का निर्माण कराया तो उस झील का नाम क्या पड़ा? तो राजा भोज के द्वारा कराई गई निर्माण झील है भोजपुर झील। क्या नाम है? भोजपुर झील। और ये भोजपुर झील कहाँ पर पड़ती है? तो ये पड़ती है भोपाल के दक्षिण में। तो याद रखिएगा भोजपुर झील कहाँ पर है? भोपाल के दक्षिण में। और भोजपुर झील का निर्माण किस राजा ने कराया था? तो राजा भोज ने भोजपुर झील का निर्माण कराया था। और भोजपुर झील का निर्माण कराने वाले राजा राजा भोज थे। और ये किस वंश के राजा थे? ये थे परमार वंश के राजा। इसको आप याद रखेंगे। पुस्तक की बात करें तो दो पुस्तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती हैं आपके एग्जाम के लिए। तो पहली पुस्तक है नैषधीय चरित्र। नैषधीय चरित्र पुस्तक के लेखक को आप हमेशा याद रखिएगा, जिसका नाम है श्री हर्ष। क्या नाम है? श्री हर्ष। दूसरी पुस्तक को अगर हम देखें तो दूसरी पुस्तक इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, जिसका नाम है प्रबंध चिंतामणि। प्रबंध चिंतामणि जो पुस्तक है उसके लेखक हैं मेरुतुंग। तो ये दोनों पुस्तक हर बार आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, इनको आप नोट पॉइंट में याद रखेंगे। एक है नैषधीय चरित्र के लेखक जिसका नाम है श्रीहर्ष, दूसरे हैं प्रबंध चिंतामणि जिनका नाम है मेरुतुंग। दोनों पुस्तक को आप याद रखेंगे। और इसी के साथ राजा भोज की उपाधि को याद रखेंगे, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कवि राज की उपाधि राजा भोज को दी गई थी, क्योंकि राजा भोज के द्वारा जो पुस्तक हैं वो कई हैं और वो एक कवि भी थे, अपने आप में उनको कविराज बोला जाता था। राजा भोज ने एक मंदिर भी बनवाया था, जो किसका मंदिर था? वो मंदिर था सरस्वती मंदिर। और राजा भोज ने एक नगर की स्थापना भी की थी जिसका नाम था भोजपुर नगर। तो एक झील की स्थापना की थी जिसका नाम था भोजपुर झील, जो पड़ती है भोपाल के दक्षिण में। और राजा भोज किस वंश के राजा थे? वो थे परमार वंश के। राजा भोज की उपाधि क्या थी? कविराज। और राजा भोज ने एक मंदिर बनवाया जो सरस्वती मंदिर है। और राजा भोज ने एक नगर की स्थापना की थी जिसका नाम था भोजपुर नगर। तो यहाँ पर आपको ये सभी क्वेश्चन याद हो गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपका बन जाता है त्रिभुवन नारायण मंदिर से। तो त्रिभुवन नारायण मंदिर कहाँ पर है? तो याद रखिए चित्तौड़ में है। और चित्तौड़ कहाँ पर पड़ता है, इस क्वेश्चन को आप याद रखेंगे कि चित्तौड़ जो है वो कहाँ पर पड़ता है, इसको आप याद रखें क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलने वाले हैं। तो चित्तौड़ जो नाम है उसको आप इस तरीके से याद रखेंगे कि ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बार पेपर में आपको देखने को मिल जाता है, जिससे कि आपको याद रखना है कि चित्तौड़ जो है वो किसकी राजधानी है, वो मेवाड़ की राजधानी है, जिससे हम सिसोदिया वंश में आगे जाकर के बात करते हैं। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि नेक्स्ट वंश कौन सा आता है। नेक्स्ट वंश है सोलंकी वंश। तो याद रखिए त्रिभुवन नारायण मंदिर जो हमने बताया कि चित्तौड़ में पड़ता है, ये बनवाया था राजा भोज ने, इसलिए राजा भोज से आने वाले प्रश्न जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। सोलंकी वंश की बात करते हैं। सोलंकी वंश की बात करते हैं तो याद आता है गुजरात के चालुक्य शासक, क्योंकि सोलंकी वंश ही गुजरात के चालुक्य शासकों के द्वारा चलाया गया था। तो जो सोलंकी वंश है उनके संस्थापक को याद रखें तो नाम है मूल राज प्रथम। क्या नाम है? मूल राज प्रथम। और मूल राज प्रथम ने अपनी राजधानी बनाई थी अनहिलवाड़। ठीक है, याद रखिएगा अनहिलवाड़ को। क्या नाम है? अनहिलवाड़। ये सोलंकी वंश के संस्थापक द्वारा बनाई गई राजधानी है और सोलंकी वंश का संस्थापक मूल राज आप याद रखेंगे। अब यहाँ से सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है कि मूल राज प्रथम किस धर्म के अनुयायी थे, यानी वो किस धर्म को मानते थे? तो उनका धर्म था शैव धर्म, जिसमें शिव जी की पूजा मानी जाती है। सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनी ने किसके शासनकाल में आक्रमण किया था? तो ये क्वेश्चन आपको पेपर में मिलता ही है कि सोमनाथ मंदिर जो है उस पर महमूद गजनी ने जब आक्रमण किया था तो उस समय पर किसका शासन था? तो वहाँ पर शासन था भीम प्रथम का। याद रखिएगा भीम प्रथम का वहाँ पर शासन था। अब देखिए जैन मंदिर जो दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर है, दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर वो किसने बनवाया था? तो वो बनवाया था बिमल ने। और ये बिमल जो थे वो कौन थे? तो भीम प्रथम जो राजा था जिसने सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय पर शासन किया था, उसका नाम था भीम प्रथम। और भीम प्रथम का जो सामंत है उसका नाम था बिमल। और बिमल ने ही दिलवाड़ा का जो प्रसिद्ध जैन मंदिर है उसकी स्थापना की थी, उसको बनवाया था।
दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है दिलवाड़ा में और नाम है आबू पर्वत पर। तो आबू पर्वत पर दिलवाड़ा में दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर पड़ता है, जिसकी स्थापना यानी कि जिसको बनवाया था विमल ने। और विमल कौन थे? भीम प्रथम का सामंत था और भीम प्रथम वही थे जब सोमनाथ के मंदिर पर महमूद गजनी ने आक्रमण किया था, तब वहाँ पर किसका शासनकाल था? तो भीम प्रथम का शासनकाल था। तो ये सोलंकी वंश की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर प्रसिद्ध जैन मंदिर से एक और क्वेश्चन आपको बन, बनता हुआ दिखता है कि प्रसिद्ध जैन विद्वान जो हेमचंद थे वो किसके राज दरबार में रहते थे? तो वो किसके राज दरबार में रहते थे? नाम है जयसिंह सिद्धराज। जयसिंह सिद्धराज के राज दरबार में कौन प्रसिद्ध जैन विद्वान थे? उनका नाम था हेमचंद। जयसिंह जो जयसिंह सिद्धराज की बात करें तो कहाँ पर जयसिंह सिद्धराज ने अपने सातों पूर्वजों की गजारोही मूर्तियों को स्थापित किया था? तो उसका नाम है माउंट आबू पर्वत। और वहाँ पर एक उन्होंने जो हवन कुंड है वहाँ पर उन्होंने हवन कुंड बनवाया और हवन कुंड पर उन्होंने उस जगह पर गजारोही मूर्तियों को स्थापित किया जो जयसिंह सिद्धराज की सातों पूर्वज की मूर्तियाँ हैं। माउंट आबू पर्वत ये पड़ता कहाँ पर है? जहाँ पर जयसिंह सिद्धराज ने अपने सातों पूर्वजों की गजारोही मूर्तियों को स्थापित किया था, तो ये पड़ता है राजस्थान में। तो याद रखिए माउंट आबू पर्वत कहाँ पर है? ये राजस्थान में पड़ता है। सोलंकी वंश का सबसे शक्तिशाली राजा आप याद रखिएगा तो यही था जिसका नाम है जयसिंह सिद्धराज। क्या नाम है? जयसिंह सिद्धराज। सोलंकी वंश का अंतिम शासक अगर आप याद रखें तो उसका नाम है भीम द्वितीय। क्या नाम है? भीम द्वितीय। तो भीम प्रथम और भीम द्वितीय के बारे में आप जान गए होंगे कि भीम द्वितीय कौन है। सोलंकी वंश का अंतिम शासक क्या नाम है? भीम द्वितीय है। भीम द्वितीय का एक सामंत था जिसका नाम था लवण प्रसाद। क्या नाम था? लवण प्रसाद। और लवण प्रसाद ने गुजरात में बघेल वंश की स्थापना की थी। यानी कि बघेल वंश किसने स्थापित किया था? लवण प्रसाद ने। और लवण प्रसाद कौन था? ये भीम द्वितीय का एक सामंत था जिसने बघेल वंश की स्थापना गुजरात में की। बघेल वंश के अंतिम शासक यानी कि बघेल वंश गुजरात में अंतिम शासक जो अंतिम हिंदू शासक है वो कौन है? कर्ण सेकंड। क्या नाम है? कर्ण सेकंड। और कर्ण सेकंड ने किसका सामना किया था? तो कर्ण सेकंड एक ऐसे राजा थे जिन्होंने अलाउद्दीन खिलजी की सेनाओं का सामना किया था। तो वो कौन थे?
कर्ण सेकंड। कर्ण सेकंड और बघेल वंश का अंतिम गुजरात का शासक कौन था? जो हिंदू शासक था वो कर्ण सेकंड था और उसी ने अलाउद्दीन खिलजी की सेनाओं का डटकर सामना किया था। तो यहाँ पर ये वंश भी एंड हो जाता है। इसके बाद कलचुरी नेदी, जो कलचुरी चेदी राजवंश है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए कलचुरी वंश का संस्थापक कौन है? कोक्कल। क्या नाम है? कोक्कल। और राजधानी बनाई थी त्रिपुरी को। तो कलचुरी वंश का संस्थापक कोक्कल था और उसकी राजधानी थी त्रिपुरी। ठीक है, शक्तिशाली शासक की बात करें तो गांगेय देव। क्या नाम है? गांगेय देव। और गांगेय देव की एक उपाधि थी विक्रमादित्य। क्या थी? विक्रमादित्य। कलचुरी वंश का सबसे महान शासक कर्णदेव था और कर्णदेव ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। जब कलिंग पर विजय प्राप्त की तो उस समय पर उसको उपाधि दी गई त्रिकलिंगाधिपति। क्या नाम? त्रिकलिंगाधिपति। यानी क्या बात है कि कलचुरी वंश का सबसे महान शासक कर्णदेव, और कर्णदेव ने जब कलिंग पर आक्रमण किया तो उसने वहां पर विजय प्राप्त की, और जब विजय प्राप्त करके वो वहां पर आया तो एक उपाधि उसको दी गई, उसका नाम था त्रिकलिंगाधिपति। तो त्रिकलिंगाधिपति किसकी उपाधि है? कर्णदेव की। ये क्यों मिली थी? क्योंकि कलिंग पर उन्होंने विजय प्राप्त की थी। कलचुरी वंश में एक कवि भी रहते थे, एक कवि थे, उनका नाम था राजशेखर। और राजशेखर बहुत ही प्रसिद्ध हुए कब? जब कलचुरी वंश शासन चल रहा था। एक वंश है, बहुत छोटा सा है, लेकिन क्वेश्चन यहाँ से आपको कई मिल जाते हैं, जैसे सिसोदिया वंश। क्या नाम है? सिसोदिया वंश। सिसोदिया वंश की बात करें तो सिसोदिया वंश के शासक अपने आप को क्या कहते थे? सिसोदिया वंश के शासक अपने आप को सूर्यवंशी मानते थे। तो वो कहते थे कि हम क्या हैं? सूर्यवंशी हैं। और ये शासन कहाँ पर करते थे? ये मेवाड़ पर शासन करते थे। और हमने बताया था कि मेवाड़ की राजधानी क्या है? मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ है। विजय स्तंभ कहाँ पर है? सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, विजय स्तंभ कहाँ पर है? तो चित्तौड़ में विजय स्तंभ है, और विजय स्तंभ चित्तौड़ में है तो चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? तो राणा कुंभा के द्वारा चित्तौड़ में विजय स्तंभ की स्थापना की गई थी। खतौली का युद्ध किस किस के बीच हुआ था और कब हुआ था? तो खतौली का युद्ध हुआ था 1518 ईस्वी में, और ये हुआ था राणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच में। बहुत ही ज़्यादा फेमस खतौली का युद्ध पेपर में बार बार पूछा गया। तो खतौली का युद्ध याद रखिएगा 1518 ईस्वी, और इनके बीच कौन कौन लड़े थे? तो राणा सांगा और इब्राहिम लोदी इस युद्ध में लड़े थे।
अब यहाँ पर प्राचीन भारत को हमने कंप्लीट कर लिया। वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचेगा। और आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत को शुरुआत करेंगे और कंप्लीट लूसेंट को यहाँ पर क्वेश्चन वाइज देखते चलेंगे। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।